केंद्र सरकार द्वारा लगातार देश में तरक्की की नई नई राहें खोली जा रही हैं और देश में कई तरह से उपलब्धियाँ करवाई जा रही हैं। इसी के चलते वंदे भारत ट्रेन जो कि दिल्ली से कटरा तक चलती है, जिसका पठानकोट में स्टॉपेज न होने के कारण पिछले लंबे समय से मांग की जा रही थी कि इस ट्रेन का पठानकोट कैंट रेलवे स्टेशन पर स्टॉपेज दिया जाए। इसके लिए न सिर्फ पठानकोट बल्कि पठानकोट के साथ लगते हिमाचल के इलाकों के लोग भी यत्न कर रहे थे, क्योंकि वंदे भारत के पठानकोट कैंट रुकने से न सिर्फ पठानकोट वासियों को इसका फायदा मिलेगा बल्कि हिमाचल के लोगों को भी इससे राहत मिलेगी। नूरपुर के विधायक रणवीर सिंह निक्का ने बताया कि केंद्र सरकार द्वारा उनकी मांगे मान ली गई हैं, जो ये पिछले लंबे समय से यत्न कर रहे थे कि वंदे भारत ट्रेन को पठानकोट कैंट रेलवे स्टेशन पर स्टॉपेज दिया जाए और अब जल्द ही पठानकोट कैंट रेलवे स्टेशन पर वंदे भारत ट्रेन रुकेगी, जिससे न सिर्फ पठानकोट गुरदासपुर बल्कि हिमाचल के नूरपुर कांगड़ा तक के लोगों को इसका फायदा मिलेगा। इस मौके पर उनके साथ युवा नेता राहुल सिंह पठानिया भी मौजूद रहे, जिन्होंने केंद्र सरकार के इस फैसले की सराहना की है।
एक आम कार्यकर्ता रणवीर सिंह निक्का पहली बार विधायक चुन के आया और गर्व से सीना चौड़ा इसलिए होता है कि हमने जो प्रस्ताव दिल्ली में जाकर चंद महीने पहले, दो तीन महीने पहले मैंने, मेरे साथ राहुल सिंह पठानिया जी, हमारे साथ डॉक्टर जनक जी विधायक हैं भरमौर से, डलहौजी से विधायक हैं डीएस ठाकुर जी, हमारे साथ हमारे पूर्व विधायक रहे हैं सुजानपुर से दिनेश सिंह बब्बू जी। हम सभी मिलकर वंदे भारत ट्रेन के लिए हमारे पास पठानकोट से होकर जो एक बड़ा जंक्शन है यहाँ पर, तो यहाँ पर ट्रेन नहीं रुक रही थी। यहाँ पर हमारा जिला कांगड़ा, जिला पठानकोट, जिला चंबा, जिला गुरदासपुर, चार डिस्ट्रिक्ट का जो मेन यहाँ पर जंक्शन है, तकरीबन हमारे नौजवान साथी आर्मी में हैं, फौजी चंबा से, कांगड़ा से, बहुत से हमारे सेना में तैनात हैं और सबसे बड़ा कैंट यहाँ पर जो आर्मी का है, तो लोगों को आने जाने की सुविधा यहाँ पर मिले। हमारे लोगों ने बात करी कि हमें भी वंदे भारत में सफ़र करना है, हमारा भी टाइम बचे, हमने भी माता वैष्णो देवी के दर्शन करने जाना होता है, दिल्ली आना जाना होता है, तो हमें भी वंदे भारत ट्रेन की सुविधा मिलनी चाहिए। तो मैंने अपने साथियों के साथ मिलकर, राहुल सिंह पठानिया जी भी गए, सभी मिलकर माननीय जगत प्रकाश नड्डा जी के साथ मिले। उनको हमने अपना प्रस्ताव दिया कि लोगों की ये डिमांड है, आप भी हिमाचल से संबंध रखते हैं और इतना बड़ा हब यहाँ पर है, यहाँ पर इतने लोग पूरे भारत का भ्रमण करते हैं, तो यहाँ पर स्टॉपेज चाहे दो मिनट का, तीन मिनट का मिलना चाहिए और हमारे सेना में इतने नौजवान हैं, उनको भी यहाँ पर सुविधा मिलनी चाहिए। माननीय जगत प्रकाश नड्डा जी को, माननीय बड़े भाई साहब अनुराग सिंह ठाकुर जी को हमने अपना प्रस्ताव दिया।
कि यहाँ पर ट्रेन रुकनी चाहिए। उनके माध्यम से हमने प्रयास किया और पिछले कल बड़ा खुशी का दिन था कि जब हमें वहाँ से फ़ोन आ रहा था, उन्होंने मैसेज किया कि ऐसे ऐसे जो आपका प्रस्ताव है वो स्वीकार हो गया, पठानकोट में भी लोगों को सुविधा वंदे भारत ट्रेन की मिलेगी। अपने साथियों के माध्यम से मैं बताना चाहता हूँ कि हमारे पूरे पठानकोट जिला, गुरदासपुर जिला, हमारा जिला चंबा, जिला कांगड़ा के सभी लोगों तक ये सूचना पहुंच जाए कि ये खुशी का पल आपके सामने आने वाला है। केंद्रीय हमारी सरकार ने इसको मंजूर किया है, जहां पर स्टॉपेज होगा। तो उसी खुशी के नाते ये बात हर घर में पहुंचे।
नूरपुर से अशोक ठाकुर की रिपोर्ट।